नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज फिर आप सभी के बीच स्टडी विद test series के माध्यम से आप सभी को वे गाइडेंस क्लासेस उपलब्ध करा रही हूँ, जिसके माध्यम से आप ये जान सकेंगे कि संबंधित टॉपिक में कौन-कौन से ऐसे फैक्ट हैं जिसका अध्ययन करना आपके लिए ज़रूरी है और उस टॉपिक के कौन से ऐसे महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो परीक्षा में आते हैं और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाने हैं, उन तमाम प्रश्नों को आज मैं आप सभी के बीच बताने वाली हूँ। साथियों, मेरे द्वारा इन सभी प्रश्नों के माध्यम से आपको विभिन्न प्रकार के प्रश्न भी बताए जाएंगे। तो आइए पहला क्वेश्चन हल करिए। भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था, इसके लिए आपको 10 सेकेंड दिया जाएगा। इसके बाद आपको बताया जाएगा कि इस क्वेश्चन से किस किस प्रकार से क्वेश्चन और भी परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है साथियों, भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। जी हाँ, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत। ठीक है, तो एक क्वेश्चन आपका ये हल हुआ। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि कैबिनेट मिशन योजना कब आया था, तो उत्तर हो जाएगा साथियों 1946। ठीक है, और ये ध्यान रखेंगे आप कि ये कैबिनेट मिशन मार्च 1946 में आया था। ये भी तिथि या मंथ भी याद करेंगे कि मार्च में आया था। ठीक है, और इसके जो सदस्य थे उसमें कौन-कौन थे कैबिनेट मिशन में, देखिए तो पहले तो स्टैफोर्ड क्रिप्स था, ठीक, पैथिक लॉरेंस था, ठीक, ए बी अलेक्जेंडर थे। तो ये तीन सदस्यीय ये मिशन था जिसमें तीनों सदस्यों का नाम आपको पता होनी ही चाहिए। अध्यक्ष कौन थे बोर्ड ऑफ ट्रेड के? क्रिप्स थे। ठीक है, और भारत सचिव कौन थे इसमें? तो पैथिक लॉरेंस थे। और नौसेना मंत्री कौन थे इसमें? ए बी अलेक्जेंडर। साथियों, किसी भी प्रकार से क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछा जा सकता है और यह कैबिनेट मिशन अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती थी। कारण में दिया गया है, वेवेल का विचार था कि ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता। इसका क्या उत्तर होगा? साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। जी हाँ साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कथन तो सही है लेकिन कारण इसका गलत है। ठीक है, अब जानिए इसके अन्य तथ्य जो कि परीक्षा में आता है। सबसे पहले ये पूछा जाएगा कि वेवेल योजना क्या था, ठीक, ये कब आया था, इसके कौन से सदस्य थे, इसका क्या उद्देश्य था। तो इन चारों चीज़ों को आपको जानना जरूरी होगा। अक्टूबर 1943 में, ठीक, लॉर्ड लिनलिथगो के स्थान पर वेवेल वायसराय तथा गवर्नर जनरल नियुक्त किए गए। ठीक है, वे भारतीय संवैधानिक गतिरोध को दूर करने के उद्देश्य से 1945 में लंदन गए। वहां उन्होंने भारतीय प्रशासन के संबंध में ब्रिटिश सरकार से विस्तार से बात की तथा कुछ प्रस्ताव रखे। जून 1945 में उन प्रस्तावों को वेवेल योजना के नाम से सार्वजनिक किया गया। वेवेल योजना के प्रस्ताव में कार्यकारिणी में मुसलमान सदस्यों की संख्या हिंदुओं के बराबर होना, परिषद में वायसराय तथा कमांडर इन चीफ को छोड़कर सभी सदस्यों का भारतीय होना, शीघ्र ही शिमला में एक सम्मेलन का बुलाया जाना तथा युद्ध समाप्ति के पश्चात भारतीयों के द्वारा खुद का संविधान बनाया जाना इत्यादि प्रावधान इसमें शामिल थे। तो साथियों, आपको मैं इस स्टडी विथ test series में न सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करवा रही हूँ, बल्कि यह भी बताने का प्रयास कर रही हूँ कि इस क्वेश्चन से कौन-कौन से और क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, तो ये जो मैं क्वेश्चन हल करा रही हूँ साथियों, वो कई बार क्वेश्चन ऑलरेडी परीक्षा में पूछे जा चुके हैं और आगामी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है तथा आगामी परीक्षाओं में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो भी मैं आपको साथ में बताते चल रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को, ऑप्शन बहुत ही शानदार है और 10 सेकेंड में इसका आप उत्तर दीजिए। साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया। ठीक है, विभिन्न प्रांतों के लोगों ने वयस्क मताधिकार के आधार पर विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन किए। ठीक, और इन विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन किया गया। इस प्रकार साथियों ऑप्शन इसका क्या होगा, सी। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? साथियों, ये परीक्षा में कई बार पूछा गया है। ठीक है, और आगामी परीक्षाओं के लिए भी अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, तो मैं अपेक्षा करूंगी कि आप इसका अवश्य ही सही उत्तर देंगे।
तो साथियों, इसका सही आंसर होगा option C, doctor Sachchidanand Sinha. ठीक है, संविधान, गौर से सुनिए ध्यान से आप, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो उत्तर हो जाएगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। लेकिन क्वेश्चन ये आएगा कि संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे, तब हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, कहीं से कोई मिस्टेक साथियों नहीं होनी चाहिए। फिर से सुने, 9 दिसंबर 1946 को जब संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता की बारी आई थी तो उस समय स्थायी अध्यक्ष नहीं थे, तो इसलिए अस्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने अध्यक्षता की थी। और 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को निर्विरोध संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किए थे। ठीक, तो ये चीज़ आप जरूर ध्यान में रखिएगा। कई लोग जल्दीबाजी में क्वेश्चन गलत कर देते हैं, लेकिन आपको गलती नहीं करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? क्वेश्चन बहुत ईजी है साथियों, और मुझे पता है कि आप जरूर सही करेंगे। भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, 9 दिसंबर 1946। ठीक है, और संविधान सभा का जो प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को प्रारंभ हुआ था, इसमें साथियों 207 सदस्यों ने भाग लिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? इसमें कई लोग गलती कर जाते हैं ये सोच के कि वो बहुत कॉन्फिडेंट हैं। संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, हाँ, जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, संविधान सभा में 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था, जिसे 22 जनवरी 1947 को पारित किया गया। आगे चल के यही उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तावना का प्रारूप बना। ठीक है, इस क्वेश्चन से तीन प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। पहले तो ये आएगा कि संविधान सभा में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया, तो उत्तर हो जाएगा साथियों 13 दिसंबर 1946 को। और फिर क्वेश्चन आ जाएगा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान में जो प्रस्ताव रखा गया था, उद्देश्य प्रस्ताव, उसे कब पारित किया गया, तो 22 जनवरी 1947 को हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार साथियों आपको कहीं से भी कोई गलती नहीं करनी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, भारतीय संविधान के निर्माण से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? इसके लिए आपको मैं 15 सेकंड देती हूँ।
साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। जी हाँ साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, चार इसमें नहीं होगा। राज्य के मुखिया को लोग प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित करते थे, ठीक है। अर्थात पंडित नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव का जो संविधान सभा द्वारा स्वीकार किया गया था, संविधान के निर्माण पर असर था, ठीक है। उद्देश्य का बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्यों की पूर्ति करती है, ये भी सही है। और संविधान को भारत के लोगों ने आदेशित किया है, ये भी सही है। लेकिन राज्य के मुखिया को लोग प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित करते हैं, ये ऑप्शन सही नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे? कई युवा साथी जल्दीबाजी में इस क्वेश्चन का आंसर गलत दे देंगे, इसलिए आप सभी से अपेक्षित है सही उत्तर दीजिए। साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अर्थात छह सदस्य थे। अर्थात साथियों, जो प्रारूप समिति थी वे कुल सात सदस्यीय थी अध्यक्ष को लेकर। इसमें क्या पूछा जा रहा है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा के प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे, अर्थात अध्यक्ष को छोड़कर, तब उत्तर हो जाएगा छः, ठीक। और ये जो छह सदस्य थे उनका नाम आप लोग को पता होना जरूरी है। और ये छह कौन-कौन थे? N Gopal Swami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Iyer, K M Munshi, Mohammad Saadulla, B L Mitra एवं डी पी खेतान। और इनमें बी एल मित्र के स्थान पर एन माधव राव तथा डी पी खेतान की 1948 में मृत्यु के बाद टी टी कृष्णमाचारी को इस समिति में शामिल किया गया था। तो साथियों, अवश्य ही प्रारूप समिति का आप अच्छे से याद करें कि इसकी अध्यक्षता में कौन अन्य छह सदस्य थे, क्योंकि साथियों कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और किसी भी रूप से आप सभी द्वारा ये क्वेश्चन गलत नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? और मुझे एकदम पता है कि आप इसका सही उत्तर देंगे ही देंगे साथियों। साथियों, इसका सही आंसर होगा option C, B N Rao. ध्यान रखिए, कई बार लोग गलत करके बी आर अंबेडकर कर देते हैं। संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे, ठीक है, गलत नहीं करेंगे। कौन थे? बी एन राव, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था। आप सोचेंगे कितना इजी क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन साथियों कई बार क्या होता है इजी क्वेश्चन ही गलत हो जाते हैं, तो आप अवश्य इसका सही आंसर दीजिए।
साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अर्थात 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में उल्लेख किया गया है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के लोगों ने संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित किया। संविधान को अपनाने, उसके पूर्ण होने, पारित होने तथा इसको अंतिम रूप देने की तारीख भी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही माना जाता है। इस दिन साथियों नागरिकता, अंतःकालीन संसद, अस्थायी और संक्रमणकालीन उपबंध लागू हो गए। तथापि संविधान के शेष उपबंध 26 जनवरी 1950 से प्रभावी हुए। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या-क्या लागू हुआ, तो नागरिकता, अंतःकालीन संसद और अस्थायी और संक्रमणकालीन जो उपबंध थे वे लागू कर दिए गए थे। बाकी जो उपबंध थे तो वे 26 जनवरी 1950 से लागू किए गए। तो साथियों, आप अवश्य इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें। यह टेस्ट सीरीज आप सभी के उज्जवल भविष्य के दृष्टिगत लाया जा रहा है। इस टेस्ट का एकमात्र उद्देश्य आप सभी की तैयारी का पुनरावलोकन ही नहीं करना है, बल्कि आपकी तैयारी को और भी मजबूत करना है, सही दिशा में ले जाना है। यदि आप संबंधित टॉपिक को पढ़ रहे हैं तो आपको और क्या-क्या पढ़ना है ये भी बताना है। तो साथियों, जैसे ही मेरे द्वारा ये टेस्ट सीरीज आप किए, ठीक, तो आप ये काम करें कि तुरंत राज्य व्यवस्था से संबंधित इस टॉपिक को उठाएँ और तुरंत पढ़ना शुरू कर दें, ताकि आप इस संबंधित टॉपिक को तैयार कर लें। तो साथियों, मुझे अवश्य ही आशा है कि आप सफल होंगे। इसी आशा विश्वास के साथ मैं Seema Gupta विदा लेती हूँ कि आप अवश्य ही अपने लक्ष्य सपने को साकार करेंगे। नमस्कार।